अंकित को घर के अंदर लाने के लिए फैन्स कितना इंतजार कर रहे हैं कि अंकित आ जाएं अंकित आ जाएं अंकित आ जाएं लेकिन क्या अंकित आ रहे हैं नहीं बट अंकित से रिलेटेड कोई चीज घर में जरूर आ चुकी है जी हाँ क्या सप्राइज दिया है बिग बॉस ने प्रियांका को अंकित के नाम का चलिए आपको बताते हैं वेल हलो गाइज और वेल्कम टू फीफा फूज मैं हुजोती नाहत इस वक्त प्रियांकित फैंस बहुत ही खुश होने वाले हैं देखें सबसे पहले तो वीकिन कवार बहुत ही एक्स्क्लूजिफ होता है बहुत ही जादा डीटेल्स जो है वो इटलीस शाम तक आने लग जाती हैं जैसे अभी शाम हो रही है और अभी आने लगे हैं डीटेल्स बहुत जल्द एपिसोट शुरू हो जाएगा कुछी घंटो शबाला कि अंखित ने New Year's पर अंखित द्वारा एक gift जो है बिग बॉस वो देने वाले हैं प्रियांका को सबसे फ्यले तो घर में आज प्रियांका को थोड़ी राहत मिलेगी क्योंकि उनको बैशिंग नहीं मिलेगी प्रियांका को इस कि बैन बजने वाले है या दो तीन हफ़ते कि बैन बजेगी फिल हाल पता नहीं लेकिन आप बैन प्रियांका की तारीफे हुई है मैं आपको सुभा भी बताया था एक विडियो में कि प्रियांका को अप्रिशेयट किया गया है बिग बॉस Mississippi की तारीफ कि हुआ पंता तो मेर सवाल मुझे कही ना कहीं ये खटग रहा है कि प्रियांका तो पहले भी इन लोगों से बात करी थी यानि कि पहले भी वो बात करी थी विकास से शालीन से टीना से तो अभी भी भी वो उनसे बात करी तो डिफरेंस कहां आया सिर्फ सुरीजिता आड हुई पर सुरीजिता इसलिए आड हुई क्योंकि सुरीजिता और अर्चना की बीच बहस हो गई ये सब बात की एक्वेजिन है इस वक्त आते हैं प्रियांकित पर मैं आपको बता दूँ कि इस वक्त मेरे पास जी हां खबरियों दुआरा स्पेशल एक्स्क्लूजिव खबर आई हो और वो खबर ये है एक्स्क्लूजिव ओन वीकेंड कवार सल्मान टू प्रियांका चाहे चौधरी यू हाव अमेसेज फॉर्म आउटसाइड बाहर की किसी शक्स ने आपके लिए एक मेसेज भिजवाया है जैसी सल्मान ये बोलते है फिर प्रियांका एक्साइड हो जाती है कि किसने मेर लिए क्या भीजा है जिसके बाद बिग बॉस जो है वो एक आउडियो प्ले करते है और वो आउडियो है अंकित के खराटो का जी हाँ बिग बॉस ने प्रियांका की टांग खिचाए करने के लिए अंकित के खराटो वाली कैसेट जो है उनके पस रिकॉर्डिंग रखी होगी जाहिर सी बात है तो उसको जोड़-जोड़ से प्ले किया और अंकित के खराटे जो है वो सुनाई दे रहे है आपका उस पूरा घर यह जो अडॉरबल मोमेंट है यह बहुत ही प्यारा लगने वाला है जब यह आयका और प्रियांका भी काफी हस्ती है तो इस पर आप क्या कहेंगे पताएगा ज़रूर